Hello everyone, welcome to IFAS। तो IIT JAM 2024 के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे, इसके डेट आ चुके हैं। उसके साथ साथ आपको पता चल चुका है कि आप लोगों का एग्जाम होने वाला है इलेवेंथ ऑफ फेब को 2024 में। तो यहाँ पर सबसे बड़ी डाउट आप लोगों के मन में आ रही थी कि jam 24 के लिए आखिर eligibility criteria क्या होगी, कैसे स्टूडेंट जो जैम का एग्जाम दे सकते हैं, मतलब फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर वाले कौन से स्टूडेंट एग्जाम दे सकते हैं, और उसके साथ साथ आपको कितना परसेंट लाना है। किसी के मन में डाउट है कि 50 पे काम चलेगा, 55 पे चलेगा या नहीं, उस पर हम आज हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं क्लियर कर दूँ कि जैम का एग्ज़ाम वही दे सकता है जो बीएससी थर्ड ईयर में हो या पास कर चुका हो। अगर आप सेकेंड ईयर में हैं, एग्ज़ाम देना चाहते हैं, दे तो सकते हैं, बट आपको आईआईटी में एडमिशन नहीं मिलेगा। जाकर आप एग्ज़ाम दे सकते हो, नो डाउट। और यहाँ पर किसी भी तरह का कोई भी एज पर रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आपका एज चाहे कितना भी हो, कोई भी अपर बाउंड यहाँ पर नहीं है, लोअर बाउंड भी नहीं है। बस आपका क्या होना चाहिए, या तो आप बीएससी थर्ड ईयर के इस वक्त स्टूडेंट हो या बीएससी आप पास आउट कर चुके हो, और बीएससी में परसेंटेज भी आपका मैटर नहीं कर रहा है, मतलब जस्ट आप पास आउट होने चाहिए। परसेंटेज भले से आपका 36 हो, 37 हो, 60 हो, 90 हो, जो भी हो, आप बीएससी पास होने चाहिए। या थर्ड ईयर के, के स्टूडेंट हो तो आप लोग रिजल्ट अवेटेड में अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पर हम बात करते हैं और कुछ खास बातें जो इस बार jam 24 में देखने को आपको मिलेंगी। तो सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हो कि eligibility criteria की बात करें तो candidate who have successfully completed an under graduate degree और currently studying in the final year, मतलब आप फाइनल ईयर या थर्ड ईयर में आप पढ़ रहे हो तो आप लोग एलिजिबल एलिजिबल हो इस एग्जाम में पार्टिसिपेट करने के लिए, ठीक है। और पासिंग सर्टिफिकेट या क्वालिफाइंग डिग्री का जो भी होगा उसे आपको बाद में दे देना होगा एडमिटिंग इंस्टीट्यूट, मतलब जहां जिस आईआईटी में आप एडमिशन ले रहे हो, एग्जाम देने के बाद, रिजल्ट आने के बाद, काउंसलिंग के बाद वहां पर आपको देना होगा। तब तक आप पास कर चुके होंगे बीएससी थर्ड ईयर, तो आपके पास सर्टिफिकेट हो जाएगा जिसे आप दे सकते हो। मतलब थर्ड ईयर में हो तो बिल्कुल कोई भी डाउट नहीं, आप लोग एग्जाम में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, या पास आउट हो चुके आप भी कर सकते हो। और उसके साथ साथ यहाँ पर देख सकते हो कि at the time of admission all the admitted candidate may have to submit, यहाँ पर देख सकते हो फिजिकल फिटनेस सर्टिफिकेट आपको सबमिट करना होगा, वो भी किससे, देख सकते हैं कि रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर से सबमिट करना हो प्रिस्क्राइब फॉर्म में, मतलब एक इनके द्वारा दिया जाएगा कि इस फॉर्मेट में आपको सर्टिफिकेट सबमिट करना, तो उसी फॉर्म में आपको बनाकर यहाँ पर सर्व सबमिट करना होगा। और उसके साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि at the time of admission the admitted candidate may also have to undergo physical fitness by medical board constituted by the admitting institute. मतलब जब आप आईआईटी में एडमिशन लेंगे तो उस वक्त भी आपका फिजिकल टेस्ट किया जाएगा, मतलब आप पूरे तरीके से ठीक तो हैं, कोई दिक्कत तो नहीं है, तो सारी चीज़ें चीज़ें आपकी चेक किया जाए। यहाँ पर हाइट वगैरह कुछ मैटर नहीं करेगा, हाइट वेट, बस आपका मेंटल देखा जाएगा या फिजिकल देखा जाएगा, सब कुछ ठीक ठाक होना, कोई तो दिक्कत तो नहीं है, किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, तो सारी चीज़ें यहाँ पर चेक की जाने वाली हैं। तो ये था eligibility criteria जो आपके पास होना चाहिए। मिनिमम qualification की अगर बात किया जाए तो आप जस्ट बीएससी पास आउट होने चाहिए या थर्ड ईयर के में अपीयर हो, परसेंटेज यहाँ पर कोई भी मैटर नहीं करता है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि jam 24 में अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो eligibility criteria या मिनिमम कितना आपका एजुकेशन होना चाहिए, जो कि आपको पता चल चुका है। तो आज के वीडियो में इतना ही। So thank you so much.